चंद्रहारह कमलायाह पिता निर्धनह आसीद सह एव कमलायाह मातुहु मरणाननंतरं ताम पोशितवान भगवान कमलाये अपूर्वं साउंदर्यं दत्तवान आसीद कमला सदा दर्पने स्वसाउंदर्यं पश्यंती गर्वं अनुभवतीस्म तस्याह साउंदर्यम द्रिष्ट्वा सर्वेपे ताम बहुधाश्लागंतेस्म नेतस्मात कमला अहम अठ्यांतम सुंदरी अतह ममसाउंदर्यम द्रिष्ट्वा कष्चित भूस्वामि पुत्रह स्वयं ममग्रुहं आवध्या माम परिनेश्यती इति अहं धनिका भविश्यामी इति स्वक्णं पश्यतीस्मा कमलाम परणेतुं बहुजनाह आगताह तादुरुशेशु मध्यम वर्गियाह एव अधिकाह आसन ते कमलाम इष्टवंतह ते नईवसह वरदक्षिनाम अपी इष्टवंतह तैही यावती वरदक्षिना इष्टा तावतींडातुं कमलायाह पितुहू सामर्थ्यं तून्न आसीत अधह कमलायाह विवाह नजातह अध कलाचे नगरेकार्यं कुर्वन शिवस्वामी कमलाम इष्टवान वरदक्षिनाम विना निराडंबर विवाहं सह अंगी कृतवान सरलक्रमेन कमलायाह विवाह जातह अपी सर्वेबांधवाह कमलायाह अध्रुष्टं श्लागितवंतह परंथु स्वस्य स्वप्नस्य अनुगुणं किमपी न जातमिती कमला तू असंतुष्ट एव आसीत विवाहान नंतरं कमला शिवस्वामिना सह नगरं गतवदी तत्रवासार्थं शिवस्वामिना स्वग्रुहं आसीत भोजनादि विशये कष्टं आसीत कमलाम सह बहु इच्छदीस्मा तथापी आचित न्यूनता सर्वदा कमलाम बाधदेस्मा ममसमीपे कौशेयशाटिकाह आभरनानीच नसंती इतीसा सर्वदाचिंतयदीस्मा एकदां शिवस्वामिनह बंधुहु कष्चना विवाहार्थम आख्वातुम आगतवान कमलयासह विवाहार्थम गंतव्यम इधि शिवस्वामी निष्चितवान परंतु कमला असंतोषेन निरुट्साहिनी आसीत धर्तुम उद्तमाशाटिका नास्ती आभरनाम अभी नास्ती माम्दृष्ट्वामम सक्यह हसेयुहु अतह अहम्ना आगमिश्यामी इती साप्पतिम उक्तवती शिवस्वामी किमपी प्रतिवचनम अनुक्त्वा अनुक्षनम एव ततह गतवान स्वामिनह सकाशात किंचित रुनम स्वीकृतवांच ततह सहयकाम सुंदरीम कोशेयशाटिकाम कृतवान मार्गे किंचित पुष्पम अपी स्वीकृत्या गुरुहं गतवान ग्रह गमनान नंतरं शिवस्वामी नूतनशाटिकाम पुष्पम्च पत्याई दत्वा कमले भवती सहजसुंदरीयस्ति तथापी शुभकार्यं प्रतिगमन समये अलंकारं विना गमनं नाशोभते प्रतिवेशिन्याह कांतायाह गुरुहेत्यू प्रभूतानी आभरणानी संति दिनद्वयाभ्यंतरे एव प्रक्यर्पैश्यामह इति उक्त्वा ततह योग्यम एकं आभरणं आनयतू भवती इति उक्तवान कमला अनिचया एव कांताम आभरणं याचितवती कांतापाटिकात थेकां पेटिकां आनिय कमल याह पुरतह स्थापितवती कमला पेटिकातह एकं चंद्रहारं सी कृत्य इनद्वयाभ्यंतरं दास्यामे इधि उप्त्वा ततह प्रत्यागतवती कमला शिवस्वामेच्य रुषभष्यकटेन घंटात्रयस्य प्रयाणुं कृत्वा विवाह गुर्हं प्राप्तवंतव मुहुट्तहतु अनंतरधिने प्रातह दशवादने आसित अनंतरधिने प्रातह कालेस्नानं समाप्या कमला नूतराम शाटिकाम धृतवती कंठे चंद्रहारं शिरसी मलिका पुष्पं चापी धृतवती साक्तु सहजतया एवसुंदरी आसित इदानीम एते नालंकारेन साव वज्रम इव प्रकाशतेस्म, विवाहार्थं अगतानां सर्वेशां अपी दृष्टिही तस्यां इव आसीत, एतत्सर्वं अवलोक्य कमला अत्यंतं संतुष्टा, विवाहस्य अनंतर दिने एव, पतिपत्न्यो नगरं आगतवंतो, कानतायाह आभरणं प्म्रत्यप्पनियंग इती कमला पेटिकाम उद्धाडितवती, हा हन्तत, तस्यां पेटिकायाम जंद्रहारहण असीत, एतस्मात कमला दिग्भवरान ताजाता, पेटिकातु यताप्पूर्वं कीलितआएव आसीत, अतह आभरणं कinyaताम अगतं इती कमल न ज्ञातम एव विशयम ज्ञात्वा शिवस्वामी कवलाया ह सांत्वनम कुर्वन् विवाहम आगतेशुके न चाूर्यम कृतं इती ज्ञातुम् न शक्यते। इती उक्तवान अनंतरम् शिवस्वामे गृहतह प्रस्थाय मध्याहने गृहम प्रत्यागतवान स्वामितह पुनर अपी किंचित रुणंप्राप्तवान गृहम आधिरूपेन निक्षिप्य अपी धनम आनीतवान इती सह कमलाम उक्तवान अनंतरम् उभव अपी बहून अंते एकस्मिन आपने अपेक्षितं चंद्रहारं क्रीटवन्तव। तस्मिन दिने सायंकाले एव चंद्रहारं कांता येई दथ्तवती कमळा। दिनत्वयानननंतरे कमळा कर्मकरीम उध्योगात चवैट्वा। गुरहकार्यम स्वयम एवकत्तुम उध्युत्ता अभवत। नारिकेलपत्रश्चलाका भिहे सम्मार्जनीही कृत्वा तासाम विक्रयनं कृतवती। कमलायाह एतस्मिनकार्ये शिवस्वामी अपी सहकारम दत्वान। एवमेव पंचवर्शानी अतीतानी। अधिककार्येन कमलायाह कोमलत्वं यूनम जातं। पूर्वम साग्धाम् यावत दर्पनेन स्वसाउंदर्यम पष्चंती समययातनं करोतीस्मा। तादृशी इदानीम स्वसाउंदर्य विशये चिंतयतुम अपी समयमन प्राप्नोतीस्मा। इदानीम जीवने तस्याह असंत्रुप्तिहिन आसीद। कदाचित कमला आत्मना संग्रिहीतं धनं पेटिकातह स्वीकृत्य गनितवती। गणनायाह अनंतरं सा अत्यंतं आनंदं अनुभुतवती। इतह नष्टस्य चंधरहारस्य निमित्तं गृतं रुनं प्रत्यर्पईतं यावध्धनं आवश्यकं तावत्संचितं आसीद एतावजाण। इदाशिवस्वामी गृहं आगतवान तदा कमला एतां संटोशकरीम वातां शिवस्वामिनं उत्तवती। तच्षुत्वा शिवस्वामी, पूर्वं सौंदर्यमदह महान आसीत, अतह, आवरन कौशेय शाटिका दीनाम महान व्यामोह आसीत भवत्याह, किन्तु यदा रुनभारह आपदितह, तदा भवती दर्पनम द्रश्टुम अपी समयम ना प्राप्नोतीस्मा, अतह, सहजतया सौंदर्यमदह अपगतह, परिश्रमेन कार्यकरनात भवत्याह सौंदर्यस्यतु कापी हानिहीन जाता, यदी एतत वचनम अहं पूर्वं वदेयं, तरही भवती कुपिता अभविष्यत, इदानींतु भवत्यां परिपक्वता दृष्यते, अतह, एतत सर्वं अतत संदर्भे, अन्यत अपी रहस्यं स्पोटिकायुतु इच्छामी, इति उक्तवान, किम्तत रहस्यं, इति कुतूहलेन प्रिश्टवती कमला, वस्तुतह, चंद्रहारं कोपिन चोरितवान एव, भवती यदास्नानार्थं गतवती, तदा अहं एव, हारं गोपितवा अधर्णानासन, नगरंप्रति प्रत्यागमनाननंतरम अहं तम् आभरनस्य आपने स्थापितवान, तस्य आपनस्य स्वामी मममित्रम, सह हारं विकृतवान इव, अहं कृतवान इव, अभिनयं कृतवंतौ, मया गुरहं आधिरूपेन नानिक्षि elegant अपि, अहं उक्षिप स्वामी मन्दाहासेन कमलाम उक्तवान, चनम् यावत कमला आनंदम अनुभुतवती, अनंतरम सापत्युहू हस्तद्वयं ग्रहीत्व, पूर्वं अहं मुग्धा अहंकारिनी च आसं, दैवेन दत्तम सोंधर्यं वयोगुणं इदानीम अपीममा अस्ती एव, इदानीम अहं शाडिकाम आभरनम च न इच्छामि, इतेन धनेन नारिकेलवाटिकाम क्रीनीमह, भवान उद्योगं थ्यत्वा वानिज्यं करोतु, अग्रेधनस्या आवश्यकता अधिका भविष्यती, यतह इतह परंवयं तरयह भविष्यामह, इतिह संती उक्तवती, कमलायां जातं महत परिवत्तनम दृष्ट्वाशिवस्वामी, तृप्त्या शिरह चालितमान, कथा सामाप्ता,